Hello champions, welcome back to Let's Score100। दोस्तों, आज मैं आपसे तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें शेयर करना चाहता हूं जो आपके cbse board के एग्जाम 2024 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पॉइंट नंबर वन, दोस्तों अब आपको आपके SST के फाइनल एग्जाम जो कि सेवन्थ मार्च को है उसके लिए कम चैप्टर्स पढ़ने हैं। पॉइंट नंबर टू, अब चैप्टर्स तो कम पढ़ने हैं लेकिन हमारे पास टाइम भी तो कम है, इसीलिए मैं आप लोगों के लिए एक 40 डे स्ट्रेटजी लेके आया हूं। अगर उसको आप फॉलो करेंगे तो आप डेफिनेटली सोशल स्टडीज में जो कि सेवन्थ मार्च को होने वाला है उस एग्जाम में आप फुल मार्क्स यानी 80 ऑन 80 जरूर पाएंगे अगर आप उसे अच्छे से फॉलो करेंगे तो। उसके बाद हम लोग पॉइंट नंबर थ्री भी डिस्कस करेंगे। Let's first discuss 40 days strategy. दोस्तों हम सबसे पहले बात करते हैं ये 40 डेज स्ट्रेटजी क्या है, इसको हम अच्छे से समझते हैं। 40 डेज स्ट्रेटजी, और ये स्ट्रेटजी कल से आप लोगों को फॉलो कर देना है, फॉलो करना है और इसे नाइनटीन्थ फरवरी तक। ये हो गया हमारा 14 डे स्ट्रेटजी। देखते हैं दोस्तों, देखिए आज है जनवरी सिक्स्थ और आप में से कई लोगों ने, जिन लोगों ने संस्कृत ले रखा है उनका संस्कृत का एग्जाम नाइनटीन्थ फरवरी को है। फेब नाइनटीन्थ को आपका संस्कृत का एग्जाम है। और हमारा जो मेन एग्जाम है जिसमें हम सभी को जो देना ही देना है वो है हमारा हिंदी का एग्जाम। तो हमारा हिंदी का एग्जाम जो है फेब ट्वेंटी फर्स्ट को हमारा हिंदी का एग्जाम है, राइट। इसी बात को ध्यान में रखने के लिए रखते हुए जनवरी सिक्स से लेकर के फेब फिफ्टीन, फेब फिफ्टीन तक की ये स्ट्रेटजी हम लोगों ने बनाई है, जिसको आप अगर फॉलो करते हैं तो आप डेफिनेटली सोशल स्टडीज में आप अच्छे मार्क्स पाएंगे। आइए देखते हैं डिटेल्स। देखिए सोशल स्टडीज में दोस्तों हमारे डेज हमारे 40 हैं और हमारे सो, सोशल स्टडीज में टोटल 17 चैप्टर्स हैं। हमारे SST में टोटल 17 चैप्टर्स हैं। अब आप कहोगे सर 40 डेज में 17 चैप्टर्स कैसे हो पाएंगे? दोस्तों एक चीज़ आपको रिमाइंड करना चाहता हूं। देखिए अगर आपने अपने स्कूल में होने वाले सारे यूनिट टेस्ट दिए हैं, हाफ ईयरली एग्जाम दिया है, आप प्री बोर्ड अगर आपने दिया है, तो आपको मैं एक चीज़ रिमाइंड कराना चाहता हूं कि आपका SST की तैयारी, हर चैप्टर की तैयारी कम से कम 50 टू 60% तो आपकी तैयारी है, ये अपने आप को कॉन्फिडेंस आप दिला सकते हैं। बट 50 टू 60% तैयारी से तो काम चलेगा नहीं, उसके लिए तो हम लोग पढ़ाई कर नहीं रहे हैं।
50 टू 60 परसेंट तैयार है। अब हम, अब टाइम आ गया है कि हम इस 50-60 परसेंट तैयारी को फाइनल टच दें, यानी अपनी तैयारी में परफेक्शन लाएं और 100% परफेक्ट तैयारी करें सोशल स्टडीज की। और ये 40 डेज में पॉसिबल है। कैसे, आइए देखते हैं। अब देखिए 17 चैप्टर्स कैसे हैं हमारे। हिस्ट्री में दोस्तों आप लोग जानते हैं तीन चैप्टर है। आप जानते हैं कि इकोनॉमिक्स में भी तीन चैप्टर है, पॉलिटिकल साइंस में पांच चैप्टर है और ज्योग्राफी में हमारे ज्योग्राफी में हमारे सिक्स चैप्टर्स है। अगर आप इनको ऐड करो तो six five eleven, eleven three fourteen, fourteen three seventeen, right, seventeen chapters है। डेज हमारे पास कितने हैं? डेज हमारे पास हैं फोर्टी। अब करना क्या है, देखिए अगर आप एक चैप्टर को दो दिन में खत्म करते हैं, अगर आप एक चैप्टर को दो दिन देते हैं तो 17 चैप्टर को कंप्लीट करने में कितने दिन लगेंगे? 34, 34 डेज लगेंगे। तब भी हमारे पास कितने डेज बच रहे हैं? सिक्स। फिर से आपको रिमाइंड कराना चाहता हूं कि भले आपको विश्वास नहीं हो रहा है, ट्रस्ट मी, आपको मिनिमम 50 टू 60 परसेंट आपके हर चैप्टर की तैयारी है। अपने आप को कॉन्फिडेंस दिलाइए, राइट। अब 30, देखो पॉजिटिव तो सोचना पड़ेगा ना, अपने आप को एनकरेज तो करना पड़ेगा ना। अपने आप को अगर आप मोटिवेट नहीं करेंगे तो कौन करेगा? तो keep yourself motivated and encouraged. देखिए तो एक चैप्टर को अगर आप दो दिन में खत्म करते हैं, राइट, तो 17 चैप्टर्स को खत्म करने में 34 डेज लगेंगे। तब भी हमारे पास 6 डेज बच रहे हैं। इन 6 डेज में हम क्या करेंगे? इन 6 डेज में हम प्रैक्टिस करेंगे अपना map work, history and geography का मैप वर्क, मैप वर्क हम प्रैक्टिस करेंगे, राइट। अभी आप में से कुछ लोग बोलेंगे सर हम तो एसएसटी जो दो पेपर्स के बीच में गैप, हम साइंस के एग्जाम के बाद एसएसटी में पांच दिन है, हम पांच दिन में कर लेंगे। दोस्तों ये गलती आप मत करिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको 50 टू 60 परसेंट मार्क्स ही मिल पाएंगे। क्यों? क्योंकि एसएसटी का सिलेबस न केवल लंबा है बल्कि it requires a lot of answer writing practice. तो वो जो फोर डेज का गैप है, अब आप कहोगे सर तो फाइव डेज है, फोर डेज कैसे है, समझाता हूं आपको। देखिए मार्च मार्च सेकेंड को आपका साइंस का एग्जाम है। साइंस का एग्जाम देखिए, एग्जाम आपका खत्म होगा वन थर्टी, घर आते आते आपको टू थर्टी हो जाएगा और आराम करके लंच वगैरह करते आपको पाँच छः बज जाएंगे। जाहिर सी बात है आप एस एस साइंस के एग्जाम के लिए मॉर्निंग में जल्दी उठेंगे तो आपको दोपहर में सोना भी पड़ेगा। तो आपका सेकेंड मार्च गया। अब आपके पास कौन कौन सा टाइम बचा है, इसको एक बार इरेज करते हैं, ठीक है। अब आपके पास बचा थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ एंड सिक्स्थ, केवल चार डेज। दोस्तों बताना चाह रहा हूं इन चार डेज में आपको कुछ भी नया नहीं पढ़ना है।
इसीलिए आपको सिक्स जनवरी से लेकर के फिफ्टीन फरवरी तक जितना आपको पढ़ना है सारा पढ़ लीजिए। इन फोर डेज में जो आपने पढ़ लिया है उसको इतना पक्का कर लीजिए कि अगर वो क्वेश्चन आ गया तो आप उसे खूब बढ़िया अच्छे से लिख करके आए हंड्रेड परसेंट परफेक्शन के साथ। तो ये फोर डेज, इन फोर डेज की स्ट्रेटजी क्या होगी हमारी? इन फोर डेज की हमारी स्ट्रेटजी होगी, तीन चीजें हमें करनी है। हमें रिवीजन करना है। रिवीजन किनका करना है? रिवीजन हमें उन चैप्टर्स का करना है सबसे पहले जिनमें हमारा कमांड नहीं है। इन फोर डेज में उन चैप्टर्स को पहले हम टेकअप करेंगे जिसमें हमारा कमांड, हमें पता होता है कि हमारा कौन सा चैप्टर पे कमांड अच्छा है, कौन से चैप्टर पे कमांड अच्छा नहीं है, तो उन चैप्टर्स के रिवीजन सबसे पहले करेंगे। तो रिवीजन के साथ साथ आपको रिवीजन के साथ ही साथ आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी करनी होगी। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी होगी। रीजन समझा दूं, साइंस का एग्जाम दे के आएंगे तो पूरे चार दिन का गैप है। इन चार दिनों में आप लिखने की प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आपकी लिखने की आदत कम हो जाएगी। एंड SST में आप जानते हैं बहुत ज्यादा लिखना पड़ता है, आपकी उंगलियां आपका साथ नहीं देंगी, आंसर आते हुए भी आप पूरा लिख नहीं पाओगे और फिर फाइनली आपके मार्क्स कम हो जाएंगे। तो इन चार दिनों में न केवल आप जो आपके कम तैयार चैप्टर है उनकी खूब बढ़िया रिवीजन करेंगे, साथ ही साथ जो भी आप पढ़ते हैं एटलीस्ट थर्टी मिनट्स आप उसकी राइटिंग करिए, राइटिंग प्रैक्टिस करिए। दो चीजें होगी, राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी स्पीड बढ़ेगी, आपकी हैंड राइटिंग और अच्छी हो जाएगी, है ना। तीसरा क्या करना है इन्हीं चार दिनों में? तीसरा दोस्तों आपको बता रहा हूं, आपको मैप वर्क, मैप वर्क को हल्के में मत लीजिए। मैप वर्क में मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बताना चाह रहा हूं, आप five on five full marks ला सकते हो। तो मैप वर्क की एटलीस्ट तीन बार प्रैक्टिस करनी है। पहले तो आप सॉल्यूशन देख लीजिए मैप की पॉइंटिंग का, उसकी मैप की पॉइंटिंग का डिटेल्स पढ़ लीजिए, क्योंकि मैप्स में आजकल डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आते हैं। आजकल पूछ लेते हैं कि डीपेस्ट लैंड लॉक पोर्ट कौन सा है, डायरेक्ट नहीं पूछेंगे। तो मैप की पॉइंटिंग के साथ साथ जरूरी है कि उस जो पर्टिकुलर पॉइंट है उसकी डिटेलिंग भी आप लोग पढ़िए। CBSE ने जो तीन प्रैक्टिस सेट्स, क्वेश्चन पेपर के प्रैक्टिस सेट्स इशू किए हैं, तो अगर आप उसमें मैप बेस्ड क्वेश्चन पढ़िए, ज्योग्राफी पहले डायरेक्ट आ जाता था टेहरी डैम, अब इस तरह के क्वेश्चन नहीं आता। टॉलेस्ट डैम जो कि टेहरी डैम ही है, इस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो उसके बारे में अच्छे से पढ़े। तीन बार प्रैक्टिस करने कैसे, एक बार तो आप देख करके पॉइंटिंग को सीख लीजिए। मैंने मैप बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है और बहुत अच्छी अच्छी ट्रिक्स बताई हैं कि कैसे आप इंडिया के ब्लैंक पॉलिटिकल मैप में मैंने ट्रिक्स बताई हैं, अगर उन ट्रिक्स को आप सीख लोगे तो आप आसानी से उन प्लेसेस को आप आइडेंटिफाई कर पाओगे। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा, सो that आप मैप की प्रैक्टिस कर सकें। तो एक बार तो आप देख के करिए, दोबारा आप बिना देखे करने की कोशिश करिए, कुछ गलतियां होंगी फिर से देखिए कि कहां गलतियां हो रही हैं, फिर दोबारा थर्ड टाइम आप बिना देखे मैप की प्रैक्टिस करिए, ट्रस्ट मी थर्ड टाइम आप सारा अच्छा कर ले जाएंगे, राइट। तो ये हो गई अपनी फोर्टी डेज स्ट्रेटजी।
अब तीसरी चीज आती है कि इस स्ट्रेटजी की शुरुआत कैसे करेंगे। ध्यान दीजिए, इसमें सबसे पहले दोस्तों हम शुरुआत करेंगे इकोनॉमिक्स से। SST में इकोनॉमिक्स से शुरुआत करेंगे। क्यों? क्योंकि एसएस इकोनॉमिक्स में कम चैप्टर तैयार करके कम मेहनत लगा के हमें पूरे 20 नंबर मिल रहे हैं। ध्यान दीजिए, आप जानते हैं कि इकोनॉमिक्स हमारी 20 मार्क्स की है और इकोनॉमिक्स में हमें केवल 3 चैप्टर तैयार करने हैं। तो अगर आप अगर आप इसकी कैलकुलेशन करें, मेरी मैथ्स तो उतनी अच्छी नहीं है इसलिए मैं SST टीचर बन गया, आप लोगों की मैथ बहुत अच्छी है, राइट। आप चलिए इसको देखते हैं। आई थिंक अप्रॉक्स एक चैप्टर के लिए एक चैप्टर हमारा 65 सॉरी 6.5 या 7 मार्क्स हमें दे रहा है इकोनॉमिक्स में, राइट। अगर हम इकोनॉमिक्स के चैप्टर तैयार करें तो हमें एक चैप्टर 6.5 या 7 मार्क्स का है, ठीक है, ऑलमोस्ट 7 तो नहीं है, 6.5 तो 7 के बीच का है, राइट। अच्छा, दूसरी चीज देखो, जो इकोनॉमिक्स है it requires less efforts and less time because in comparison to geography and history ये कम कम टाइम एंड एफर्ट की डिमांड करता है, राइट। इसलिए ये जो 40 डेज स्ट्रेटजी की शुरुआत है आप इसे इकोनॉमिक्स के साथ शुरू करिए। Now coming back to point number 1, जहां पे हम लोगों ने डिस्कस किया था कि अब आपको SST के फाइनल एग्जाम के लिए कम चैप्टर्स पढ़ने हैं। कैसे, आइए देखते हैं। देखिए, ये CBSE ने सिलेबस इशू किया है, ये देखिए अपना 2023 और 24 का सिलेबस है जो CBSE ने इश्यू किया है। हमारे सिलेबस में टोटल 5 चैप्टर्स हैं, लेकिन हमें बोर्ड के फाइनल एग्जाम के लिए केवल 3 चैप्टर पढ़ने हैं। कैसे, आइए देखते हैं। देखिए हमारा रहा हिस्ट्री, इसमें हमें कौन कौन सा चैप्टर पढ़ना है, chapter number 1, chapter number 2 and chapter number 3। इनको खूब अच्छे से करना है, पूरा का पूरा चैप्टर आ रहा है। अब आप कहोगे sir what about the making of global world. दोस्तों इसमें से ना केवल 3 पेज आ रहा है जो आपके बाएं हाथ का खेल है, राइट। 3 पेज तो आप लोग चुटकियों में कर लोगे। वैसे भी देखिए 3 फुल चैप्टर आ रहे हैं, एक चैप्टर के केवल 3 पेजेस आ रहे हैं, राइट। जैसा कि मैंने बोला मेरी मैथ तो बहुत अच्छी नहीं है, आप लोग तो मैथ में काफ़ी अच्छे हैं। तो अगर आप मैथ का जो राउंडिंग ऑफ का कॉन्सेप्ट है उसके हिसाब से आप देखिए, अगर थ्री, ये 3.3 है तो इसे 3 ही माना जाएगा, अगर ये 3.6 होता तो इसे हम 4 चैप्टर्स मान सकते थे, राइट। तो इस तरीके से राइट आपको हिस्ट्री में केवल 3 चैप्टर पढ़ने हैं, राइट। अब कौन कौन से चैप्टर नहीं पढ़, ये जो सर्कल्ड वन है यही पढ़ने हैं आपको। The making of global world में देखिए सब टॉपिक्स 1 टू 1.3 यानी प्री मॉडर्न वर्ल्ड से लेकर के कॉन्क्वेस्ट, डिजीज एंड।
कॉन्क्वेस्ट, डिजीज एंड ट्रेड तक ही पढ़ना है, जो आप लोगों में से ढेर सारे लोगों ने तैयार कर लिया होगा ऑलरेडी, राइट। और अगर नहीं भी तैयार है तो ट्रस्ट मी एक डेढ़ घंटे से ज़्यादा नहीं लगेगा। बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बहुत ही ईजी टॉपिक है, राइट। तो आ, और ये वाला चैप्टर, चैप्टर नंबर 4 आपको बिल्कुल नहीं करना है। नाउ मूविंग अहेड हम देखते हैं अपना इकोनॉमिक्स का, राइट। इकोनॉमिक्स में आप देखिए, इकोनॉमिक्स ये रहा आपका इकोनॉमिक्स, अंडरस्टैंडिंग इकोनॉमिक डेवलपमेंट। इसमें दोस्तों केवल 3 चैप्टर आपको पढ़ने हैं, चैप्टर नंबर 1, चैप्टर नंबर 2, चैप्टर नंबर 3। अब आप कहेंगे sir globalisation and Indian and the Indian economy भी तो आ रहा है। हाँ आ रहा है, केवल 2 टॉपिक आ रहे हैं दोस्त। ये देखिए केवल 2 टॉपिक्स आ रहे हैं, what is globalisation and factors that have enabled globalisation. मैं अगेन बोलूंगा ये आपके बाएं हाथ का खेल है, एक डेढ़ घंटे से ज़्यादा नहीं लगेगा, राइट। ठीक है, थिंक पॉजिटिव, है ना। तो 3 अपने हिस्ट्री में हो गए, तीन अपने तीन अपने इकोनॉमिक्स में हो गए। उसी तरह आप लोग जानते हैं, अगर आप ज्योग्राफी का देखें, अगर आप ज्योग्राफी का देखें, ये देखिए ज्योग्राफी का सिलेबस। ज्योग्राफी में देखिए आप लोग जानते हैं कि ये केवल 6 चैप्टर्स ही करने हैं आपको, राइट। ये वाला अपना चैप्टर आ ही नहीं रहा है, ये तो इससे केवल मैप वर्क आ रहा है, ठीक है ना। तो इस तरीके से स्ट्रेटजी बनाइए। एक बार फिर से रिमाइंड करना चाहूँगा आप लोगों को कि ये जो 6 जनवरी से लेकर के 15 फरवरी का टाइम है, आप फ्रीली न केवल आंसर्स को लर्न करिए, अच्छे से प्रैक्टिस भी करिए, क्योंकि वो 4 डेज में पढ़ने की कोशिश मत करिए। वो 4 डेज केवल आपके रिवीजन, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस और मैप वर्क की प्रैक्टिस के लिए है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।